नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रीजनिंग के 10 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं, जो कि आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हमने जितने भी प्रश्नों को इस वीडियो में शामिल किया है वो किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं प्रश्न हैं या आने की संभावना रहती है। दोस्तों हम रीजनिंग को पार्ट वाइज करा रहे हैं, तो इसलिए आप हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों यह रीजनिंग का पार्ट नंबर थ्री है। दोस्तों अगर आपने पिछले पार्ट को नहीं देखा है तो कृपया जा कर के देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों आज का हमारा पहला प्रश्न है। देखिए दोस्तों यहाँ पर प्रश्न में क्या कह रहा है, पहले प्रश्न को हम पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, नीचे दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करें। यानी कि दोस्तों लुप्त संख्या का मतलब हमने बताया है कि मिसिंग नंबर, यानी कि दोस्तों यहाँ पर हमें ये बताना है कि यहाँ पर देखिए सात और पाँच का आपस में क्या किया है कि यहाँ पर चौबीस हो गया है, और यहाँ पर चार और एक को आपस में क्या किया है कि यहाँ पर पंद्रह हो गया है। उसी प्रकार दोस्तों हमें ये बताना है कि यहाँ पर आठ और चार को आपस में हम क्या करें कि यहाँ पर जो है दोस्तों क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हमें पता चले। तो यहाँ पर सिंपल तरीके से मैं इसको सॉल्व करके बताता हूँ। अब देखिए दोस्तों सॉल्व कैसे करना है इस क्वेश्चन को। यहाँ पर दोस्तों अगर आपके दिमाग में आ रहा है दोस्तों कि यहाँ पर देखिए सात और प्लस पाँच कर देते हैं, यानी कि इन दोनों को आपस में प्लस कर देते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों कितना हो जाता है, बारह हो जाता है। और बारह का गुणा जब हम दो से कर देते हैं दोस्तों कितना हो जाएगा, बारह दूनी कितना हो जाएगा दोस्तों, चौबीस हो जाएगा। और चौबीस दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है। उसी प्रकार दोस्तों जिस ये जो लॉजिक हमने इधर लगाया वही हमें यहाँ फिर करेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर चार और प्लस एक को जोड़ेंगे तो चार एक कितना होता है दोस्तों, पाँच होता है। पाँच का गुणा हम दोस्तों दो से करते हैं, यहाँ पर देखिए दोस्तों पाँच दूना दस होता है, दस दोस्तों होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर दोस्तों देखिए कि यहाँ पर पंद्रह लिखा है, तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे। अब कोई दूसरा तरीका लगाएंगे जिससे हम आसानी से सॉल्व कर पाएँ। अब देखिए दोस्तों दूसरा तरीका क्या है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर दोस्तों अगर आप सात का स्क्वायर करते हैं दोस्तों, सात का स्क्वायर दोस्तों होता है उनचास, और यहाँ पर दोस्तों क्या करना है आपको कि यहाँ पर पाँच का स्क्वायर कर लेंगे तो पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस। और देखिए दोस्तों यहाँ पर पच्चीस को और यहाँ पर उनचास में से पच्चीस को माइनस कर देते हैं तो यहाँ पर कितना प्राप्त होता है दोस्तों, हमें चौबीस मिल जाता है यहाँ पर, जो कि दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है। अब देखिए सेम लॉजिक जो है दोस्तों यहाँ पर भी करना है। यहाँ पर हमने क्या लॉजिक लगाया दोस्तों, मतलब दोनों संख्याओं का स्क्वायर किया और जो है आपस में दोनों को घटा लिया है। अब देखिए दोस्तों कैसे करना है। चार का स्क्वायर कितना हो दोस्तों, चार का स्क्वायर हम करेंगे तो यहाँ पर चार का स्क्वायर सोलह होता है और एक का स्क्वायर जब हम करते हैं दोस्तों, एक का स्क्वायर एक ही होता है। अब देखिए एक को हम सोलह में माइनस कर देते हैं तो यहाँ पर हमें पंद्रह मिल जाता है, जो कि दोस्तों यहाँ पर पंद्रह लिखा गया है। अब देखिए दोस्तों सेम लॉजिक जो है हमें यहाँ पर भी लगाना है। अब देखिए कैसे करना है। आठ का स्क्वायर करेंगे दोस्तों, आठ का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, आठ का स्क्वायर पहले आप करेंगे तो यहाँ पर चौंसठ हो जाएगा। और उसी प्रकार दोस्तों चार का स्क्वायर करेंगे, चार का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, चार का स्क्वायर होता है सोलह और सोलह को क्या करेंगे हम चौंसठ में माइनस कर देंगे तो हमारा जो सही जवाब हो जाएगा दोस्तों वो अड़तालीस हो जाएगा। अड़तालीस दोस्तों किस ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रहा है। तो इसलिए आपका जो सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों दूसरा प्रश्न को देखिए, यहाँ पर दूसरे प्रश्न को हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले क्या करना है आपको, आपको क्या करना है, क्वेश्चन को ध्यान से देखना है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यदि आठ हैच आठ हैच चार हैच दो बराबर क्या लिखा है, छत्तीस लिखा है। उसी प्रकार देखिए दोस्तों यहाँ पर पाँच हैच तीन हैच नौ बराबर छियानवे, तो यहाँ पर हमें बताना है कि छः हैच दो हैच पाँच बराबर क्या होगा, यानी पर यानी कि दोस्तों हमें क्वेश्चन मार्क की वैल्यू पता करनी है। अब देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो है यहाँ पर एक साइन दिया गया है यानी चिन्ह दिया गया है हैच का, तो यहाँ पर आठ चार और दो को हम क्या करें कि यहाँ पर छत्तीस हो जाए और यहाँ पर पाँच तीन और नौ को आपस में हम क्या करें कि यहाँ पर हमें छियानवे हो जाए। उसी प्रकार दोस्तों हम क्या करें इन तीनों संख्याओं को आपस में कि क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हमें पता चल जाए। अब देखिए सॉल्व कैसे करना, सिंपल तरीके से सॉल्व करेंगे। अगर दोस्तों आप पहले और दूसरे संख्या को आपस में क्या करते हैं, गुणा कर देते हैं, यानी कि देखिए दोस्तों यहाँ पर आठ और गुणे चार कर देते हैं तो कितना होता है दोस्तों, आठ चौके क्या होता है, बत्तीस होता है। और देखिए दोस्तों दोनों संख्याओं का हमने पहले गुणा कर दिया और जो लास्ट वाली यानी कि जो बाद वाली संख्या है लास्ट में, इसको दो का दो का हम स्क्वायर कर देंगे। अब दो का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, अगर दो का स्क्वायर आप करते हैं तो यहाँ पर कितना होता है दोस्तों, चार होता है। तो यानी कि इसमें चार को क्या कर देना है आपको, प्लस कर देना है। तो यहाँ पर बत्तीस चार कितना होता है, छत्तीस होता है। अब देखिए यहाँ पर छत्तीस लिखा भी गया है। अब सेम जो है दोस्तों हम इसके साथ भी चेक करेंगे इसको भी। देखिए दोस्तों हमने क्या लॉजिक लगाया, पहले और दूसरे संख्याओं को गुणा किया और तीसरी संख्या का स्क्वायर करके हमने उसे प्लस कर दिया है। तो यही आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, अब पाँच का क्या करें, पाँच गुणे हम तीन करेंगे तो पाँच तिहाई कितना होता है दोस्तों, पंद्रह होता है।
और देखिए दोस्तों यहाँ पर नौ का स्क्वायर करेंगे तो नौ का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, इक्यासी होता है। और इक्यासी को क्या करेंगे हम प्लस कर देंगे इसमें, पंद्रह और इक्यासी कितना होता है दोस्तों, छियानवे होता है। तो छियानवे दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है। उसी प्रकार दोस्तों हम क्या करेंगे, अब इसके साथ भी वही लॉजिक लगाएंगे। यहाँ पर देखिए छः का छः गुणे दो करते हैं, छः गुणे के दो करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर देखिए बारह हो जाएगा, छः दूनी बारह होता है। और पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पाँच का जब स्क्वायर कर देते हैं दोस्तों ये तो कितना होता है, पच्चीस होता है। तो यानी कि बारह प्लस पच्चीस करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों हमारा राइट आंसर यहाँ पर देखिए सैंतीस प्राप्त हो जाएगा। तो सैंतीस दोस्तों किस ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाता है। तो यहाँ पर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, तीसरे प्रश्न को आप किस तरीके से सॉल्व करते हैं। पहले देखिए दोस्तों आपको क्या करना है, क्वेश्चन को ध्यान से देखना है। अब देखिए दोस्तों क्या है क्वेश्चन में, यहाँ पर देखिए दोस्तों नीचे दिए गए प्रश्न में संबंधित अक्षर को चुनिए। दोस्तों यहाँ पर हमें क्वेश्चन मार्क या कौन सा अक्षर आएगा हमें ये पता करना है। अब देखिए दोस्तों कैसे सॉल्व करेंगे, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो है, यहाँ पर ए एम सी अनुपात, फिर जेड एन एक्स, फिर समानुपात, फिर यहाँ पर देखिए ई एल आर, फिर अनुपात, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हमें पता करना है। अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको संख्याओं का नंबरिंग याद होना चाहिए, यानी कि जो है ए कितने नंबर पे आता है, बी कितने नंबर पे आता है, यानी कि क्रमानुसार ये सब आपको पता होना चाहिए। अब देखिए दोस्तों कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों ए जो होता है ना दोस्तों, यहाँ पर ए ए जो है एक नंबर पे आता है और यहाँ पर जो है ए का विपरीत क्या होता है दोस्तों, ए का विपरीत जो होता है जेड होता है। यानी कि विपरीत हम कैसे पता करेंगे कि एक दूसरे के विपरीत अक्षर हैं, यानी कि दोस्तों जो अक्षर होते हैं जो इनका नंबरिंग होता है उन दोनों आपस में उन दोनों को प्लस करने पर हमें उसका योग जो है सत्ताईस प्राप्त होना चाहिए। अब देखिए ए जो है दोस्तों एक नंबर पे आता है और देखिए यहाँ पर जो जेड है, जेड दोस्तों यहाँ पर छब्बीस नंबर पे आता है। तो यहाँ पर जो है छब्बीस और एक को जोड़ेंगे तो यहाँ पर दोस्तों सत्ताईस हो जाता है। तो हमें पता हो गया कि ये दोस्तों दोनों अक्षर एक दूसरे के विपरीत हैं। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अब देखिए अगला हम पता लगाएंगे। अब यम, यम का जो विपरीत होता है दोस्तों, यम तेरह नंबर पे आता है और यन जो होता है उसका विपरीत होता है, यानी कि तेरह और चौदह को जोड़ेंगे तो सत्ताईस होता है, इसलिए ये दोनों आपस में विपरीत हैं। अब देखिए दोस्तों सी का जो विपरीत होता है वो यक्स होता है, यानी कि दोस्तों यक्स जो है चौबीसवें नंबर पे आता है और सी जो है दोस्तों वो तीसरे नंबर पे आता है। तो इन दोनों को हम जब प्लस करते हैं तो यहाँ पर हमें योग जो है इसका सत्ताईस प्राप्त होता है। तो उसी प्रकार दोस्तों क्या हमने पाया कि यानी कि जो ये, ये अक्षर है इनका जो विपरीत यहाँ है यहाँ लिखा गया है। उसी प्रकार दोस्तों ई का विपरीत क्या होता है दोस्तों, ई का विपरीत होता है वी, ई पाँच नंबर पे आता है और वी बाईस नंबर पे आता है, तो बाईस और पाँच को जोड़ेंगे तो सत्ताईस हो जाता है।
अब देखिए दोस्तों यहाँ पर यल दिया है, यल जो है बारहवें नंबर पे आता है, तो बारह में कितना जोड़ें कि सत्ताईस हो जाए, तो बारह में जब पंद्रह आप जोड़ेंगे तो यहाँ पर सत्ताईस हो जाएगा। तो पंद्रहवें नंबर पे कौन सा अक्षर आता है, तो ओ आता है, तो ओ आपका यहाँ पर भरा जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आर जो है अट्ठारहवें नंबर पर आता है। आर का विपरीत क्या होता है दोस्तों, आर में जो अट्ठा अट्ठारह में जब हम नौ जोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा दोस्तों, सत्ताईस हो जाएगा। तो आर का विपरीत क्या होता है दोस्तों, आई होता है, तो आई जो है दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों हमें क्या मिला यहाँ पर, वी ओ आई, यानी कि वी ओ आई किस ऑप्शन में देखने को मिल रहा है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए में हमें देखने को मिल रहा है, तो इसलिए आपका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों चौथा प्रश्न है, यहाँ पर देखिए दोस्तों चौथे प्रश्न में क्या है, देखिए दोस्तों निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या को चुनिए। दोस्तों हमें यहाँ पर यह बताना है कि यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क दिया गया है इसी की वैल्यू हमें पता करना है। यानी कि दोस्तों मिसिंग नंबर के क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर जो है आपको सॉल्व कैसे करना है। सबसे पहले आप ये देखेंगे कि संख्याएं जिस तरफ बड़ी होती हैं उसी तरफ हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब देखिए दोस्तों संख्याएं किस तरफ बड़ी हैं, यानी कि इस तरफ, यानी कि दोस्तों यहाँ पर देखिए पाँच सात से यहाँ पर दस हुआ है। अब देखिए नौ दो से क्या हुआ है, पैंतीस हो गया है। उसी प्रकार हमें बताना है कि यहाँ पर आठ और चार को हम क्या करें कि यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हमें पता चल सके। अब देखिए कैसे सॉल्व करना है। अगर दोस्तों आपके दिमाग में आ रहा है, पहले सोचने का तरीका आप लोग देखिए कैसे सोचेंगे। यहाँ पर दोस्तों अगर आप सोच रहे होंगे सात प्लस पाँच करेंगे, सात प्लस पाँच करेंगे तो सात पाँच कितना होता है दोस्तों, बारह होता है। और बारह में माइनस दो कर देते हैं तो कितना होता है दोस्तों, यहाँ पर दस हो जा रहा है और यहाँ पर दस दिया गया है। अब उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर भी करेंगे। अब देखिए नौ प्लस दो करेंगे, नौ दो कितना होता है दोस्तों, नौ दो ग्यारह होता है। ग्यारह में माइनस माइनस दो कर देते हैं तो कितना होता है यहाँ पर नौ मिल जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पैंतीस लिखा गया है तो यह लॉजिक जो है फेल हो गया जाता है। तो यानी कि इस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। अब कोई दूसरा तरीका लगाएंगे। अब देखिए दोस्तों दूसरा तरीका क्या है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सात और सात को और पाँच को आपस में घटा लेते हैं, यानी कि सात में से पाँच को माइनस करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों कितना होता है, यहाँ पर दो हो जाएगा। और दो का गुणा जब हम पाँच से कर देते हैं तो यहाँ पर दोस्तों दस हो जाता है। अब उसी प्रकार दोस्तों जैसे हमने इसमें किया यहाँ पर किया, उसी प्रकार दोस्तों हमें इसमें भी करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर नौ माइनस दो करेंगे, नौ माइनस दो करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर सात हो जाएगा। और सात का गुणा जो है पाँच से करेंगे, क्योंकि दोस्तों हमने ऊपर पाँच से गुणा किया था। अब देखिए सात पच्चीस कितना होता है दोस्तों, पैंतीस हो जा रहा है।
उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर भी करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, आठ में से माइनस चार करेंगे, आठ माइनस चार करेंगे तो यहाँ पर हमें दोस्तों कितना मिलता है, चार मिलता है। और चार में दोस्तों हम पाँच से गुणा कर देते हैं तो चार पच्चीस कितना होता है दोस्तों, बीस होता है। तो बीस दोस्तों किस ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों पांचवा प्रश्न है, यहाँ पर देखिए दोस्तों पांचवें प्रश्न में क्या है, नीचे दिए गए श्रृंखला को पूरा करें। दोस्तों यहाँ पर एक सीरीज दी गई है और यहाँ पर सीरीज के आगे यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क दिया गया है और इसी क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हमें पता करनी है। तो आप कैसे पता करेंगे, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कैसे पता करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर 123 है, 123 से 36 हुआ है। उसी प्रकार देखिए 142 से 42 से उनचास हो गया, 143 है तो उसके बाद हमें पूछा है कि आगे कौन सी संख्या होगी। अब देखिए दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों बड़ी संख्या से सीधा मतलब एकदम कम हो गया, यहाँ पर 36 हो गया है, यानी कि संख्याएं बढ़ रही हैं घट रही हैं इस क्रम में, तो अंतर के आधार पर हम इसे सॉल्व नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर अगर आप थोड़ा भी दिमाग लगाएंगे तो आपको समझ में आने लगेगा। यहाँ पर दोस्तों 123 देखिए किन संख्याओं से मिलकर बना है, यानी कि एक प्लस दो प्लस तीन से, यानी कि इनको जब हम प्लस कर लेते हैं तो हमारा कितना होता है, छः होता है, और इसका स्क्वायर कर देते हैं तो छः का स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस होता है। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर बयालीस, एक सौ बयालीस दिया गया है, तो यानी कि एक प्लस चार प्लस दो को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, यानी कि एक चार पाँच हो गया, पाँच दो सात हो गया, यानी कि सात का स्क्वायर आप कर देते हैं तो यहाँ पर जो है दोस्तों उनचास मिल जाता है। यानी कि दोस्तों इन संख्याओं को जोड़ करके उसका स्क्वायर करेंगे तो सामने वाली आगे वाली संख्या प्राप्त हो रही है। अब उसी प्रकार दोस्तों हम इसमें भी करेंगे। अब देखिए दोस्तों कैसे करना है, यानी कि एक प्लस चार जोड़ेंगे और फिर उसके बाद प्लस तीन जोड़ेंगे, एक सौ तिरालीस को आपस में क्या करेंगे, एक एक संख्या को प्लस कर लेंगे। अब देखिए एक चार पाँच पाँच तीन आठ, आठ का स्क्वायर कर देंगे दोस्तों। आठ का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ, और चौंसठ दोस्तों किस ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों छठवां प्रश्न है, यहाँ पर देखिए छठवें प्रश्न में क्या है दोस्तों, एक विशिष्ट कोड भाषा में टी को बावन तथा पी को क्या लिखा है, चौवालीस लिखा है। इसी कोड भाषा में हमें क्या लिखना है, टी ए सी यानी टैग को, यानी कि क्या लिखा, किस प्रकार लिखा जाएगा। यानी कि दोस्तों हमें यहाँ पर यह बताना है कि यहाँ पर टी ई ए को बावन तथा पी ई ए को चौवालीस और टी ए सी को क्या लिखा है, किस प्रकार लिखा जाएगा, हमसे ये पूछा है। दोस्तों यह कोडिंग डिकोडिंग का सवाल है, आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे मैं आपको बताता हूँ। आप दोस्तों क्या करना है, पहले यहाँ पर टी ई ए को लिख लेना, टी ई ए को यहाँ पर जब आप लिख लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, टी जो है दोस्तों बीस नंबर पे आता है और ई जो है दोस्तों, ई जो है कितने नंबर पे आता है, पाँच नंबर पे आता है। और यहाँ पर ए जो है एक का जो नंबर होता है वो एक होता है, यानी ए एक नंबर पे क्या आता है, वो एक आ, ए आता है। तो यहाँ पर एक को जोड़ लेंगे, यानी कि इसका नंबरिंग करके हम इसको जोड़ लेंगे आपस में, तो कितना मिल रहा है हमें, छब्बीस मिल रहा है। अब देखिए दोस्तों छब्बीस मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर बावन लिखा है। अगर दोस्तों इसका गुणा दो कर देते हैं, इसे गुणे दो कर देते हैं, छब्बीस दूना कितना होता है दोस्तों, बावन होता है। तो बावन दोस्तों यहाँ पर दिया गया है। उसी प्रकार दोस्तों हम क्या करेंगे, इसमें भी करेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, पी ई ए यानी कि इसका नंबरिंग करेंगे तो पी सोलह नंबर पे आता है और ई जो है दोस्तों ये कितना नंबर पे आता है, पाँच नंबर पे आता है और ए जो है एक का नंबर जो होता है एक होता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर कोई जोड़ेंगे इनको तो कितना हो जाएगा, सोलह पाँच कितना होता है, इक्कीस होता है, इक्कीस और एक बाईस होता है। तो यानी कि दोस्तों यहाँ पर बाईस हो रहा है और बाईस का गुणा हम दो से कर देते हैं तो यहाँ पर बाईस दूनी चौवालीस हो जा रहा है। वो यहाँ पर देखिए चौवालीस दिया गया है। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर इस कोड भाषा में यहाँ पर बताना है हमें कैसे लिख जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर टी ए सी यानी कि टी ए सी यानी कि दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, इसका नंबरिंग कर लेंगे। तो टी जो है दोस्तों बीस नंबर पे आता है, ए जो है एक नंबर पे आता है और सी जो है दोस्तों ये तीन नंबर पे आता है। यानी कि इन तीनों इन तीनों को आपस में हम जोड़ेंगे तो बीस एक इक्कीस इक्कीस तीन चौबीस हो जाएगा और चौबीस का गुणा जो है हम दो से कर देते हैं तो चौबीस दूनी कितना होता है, अड़तालीस होता है। और अड़तालीस दोस्तों किस ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। तो इसलिए आपका जो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों सातवां प्रश्न है वेन डायग्राम से रिलेटेड प्रश्न है। यहाँ पर देखिए दोस्तों पुरुष, स्त्री और लेखक, यानी कि इन तीनों चीज़ों में हम क्या बताएंगे, यहाँ पर इन तीनों का संबंध आपस में क्या होगा, किस सर्कल से हम इसे प्रदर्शित करेंगे, कौन सा वेन डायग्राम बनेगा, हमें ये बताना है। अब देखिए दोस्तों कैसे इसे सॉल्व किया जाता है, यानी कि देखिए दोस्तों पुरुष है, स्त्री है और लेखक है। दोस्तों जो लेखक होते हैं, यहाँ पर देखिए जो लेखक होते हैं यानी लेखक का हम एक चित्र बना, एक सर्कल बना लेते हैं। तो जो लेखक होते हैं दोस्तों वो स्त्री और पुरुष दोनों हो सकते हैं, यानी कि सभी पुरुष और सभी स्त्री लेखक नहीं हो सकते। कुछ स्त्रियां लेखक होती हैं और जो है कुछ पुरुष भी लेखक होते हैं। तो यानी कि क्या है यहाँ पर दोस्तों एक स्त्री का हम बनाएंगे, कुछ स्त्रियां क्या होती हैं लेखक होती हैं और यहाँ पर कुछ पुरुष भी क्या होते हैं लेखक होते हैं, यानी कि सभी पुरुष लेखक नहीं होते हैं, कुछ स्त्रियाँ भी होती हैं। तो यहाँ पर कुछ स्त्रियाँ होती हैं और कुछ पुरुष भी होते हैं, यानी कि कुछ इस प्रकार से आपका वेन डायग्राम बनेगा। तो ऑप्शन नंबर डी में ऐसा देखने को मिल रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं।
दोस्तों आठवां प्रश्न है, आठवें प्रश्न जो है नंबर एनोलॉजी से संबंधित प्रश्न है। अब देखिए दोस्तों इसे सॉल्व कैसे करना है। यहाँ पर दोस्तों देखिए पंद्रह का संबंध जिस प्रकार छब्बीस है उसी प्रकार हमें बताना है कि पच्चीस का संबंध किससे होगा। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हमें पता करनी है। अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर पंद्रह में कितना हम जोड़ दें दोस्तों, यहाँ पर अगर ग्यारह जोड़ देते हैं तो यहाँ पर छब्बीस हो जाता है, यानी कि ग्यारह को प्लस करते हैं छब्बीस होता है। उसी प्रकार दोस्तों अगर हम इसमें भी ग्यारह प्लस करते हैं तो कितना होता है यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर छत्तीस होता है। लेकिन दोस्तों किसी भी ऑप्शन में छत्तीस देखने को नहीं मिल रहा है, तो क्वेश्चन को इस तरीके से हम सॉल्व नहीं करेंगे, कोई दूसरा तरीका लगाएंगे जिससे एक क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाए। अब देखिए सॉल्व कैसे करना है दोस्तों। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है दोस्तों ये एक और पाँच जो पाँच को जो है हम प्लस करते हैं आपस में, एक और पाँच को आपस में प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, छः हो जाएगा। और छः का स्क्वायर कर देंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। और छत्तीस में माइनस दस कर देते हैं दोस्तों तो कितना होता है, छब्बीस हो जाता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर छब्बीस हो जा रहा है। अब सेम लॉजिक जो है हमें यहाँ पर भी करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर दो प्लस पाँच करेंगे, दो प्लस पाँच करेंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, दो प्लस पाँच सात हो जाएगा। और देखिए सात का स्क्वायर करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, उनचास हो जाएगा। लेकिन दोस्तों उनचास किसी भी ऑप्शन में देखने को नहीं मिल रहा है, तो ये भी आपका तरीका जो है फेल हो गया। अब कोई दूसरा तरीका लगाते हैं हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। देखिए दोस्तों अब हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर देखिए दोस्तों एक है ना, एक और पाँच है, एक का स्क्वायर करेंगे और पाँच का स्क्वायर करेंगे तो यानी कि एक का स्क्वायर एक होता है और पाँच का स्क्वायर क्या होता है, पच्चीस होता है। तो यानी कि इसको प्लस करने पर हमें क्या मिल रहा है, छब्बीस मिल रहा है, और जो कि यहाँ पर दिया गया है। उसी प्रकार दोस्तों सेम लॉजिक जो है हमें यहाँ पर भी करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर दो है और दो का स्क्वायर करेंगे और यहाँ पर पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पाँच का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, पच्चीस होता है। यहाँ पर देखिए पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है और उसमें उसके बाद जो है दो का स्क्वायर करेंगे तो दो का स्क्वायर चार होता है, यानी कि पच्चीस प्लस चार करेंगे तो कितना होता है दोस्तों, उनतीस होता है। उनतीस दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा है, इसलिए आपका डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों नवा प्रश्नों को देखिए, नवे प्रश्नों को सॉल्व करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन को पहले आपको क्या करना है, ध्यान से देखना है, तभी आप सॉल्व कर पाएंगे। यानी कि दोस्तों यहाँ पर देखिए नीचे दिए गए प्रश्न, अच्छा यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है नीचे दिए गए अक्षर श्रृंखला को पूरा करें। यानी कि दोस्तों हमें ये बताना है कि यहाँ पर बी ए और यहाँ पर रिक्त स्थान, फिर सी बी, फिर रिक्त स्थान, उसके बाद बी दिया है, फिर रिक्त स्थान दिया गया है, उसके बाद बी ए बी, फिर यहाँ पर रिक्त स्थान। यानी कि हमें यहाँ पर बताना है जो खाली स्थान है यहाँ पर क्या कौन से कौन से अक्षर भरे जाएंगे। अब देखिए दोस्तों इसको सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ। पहले क्या करना है आपको, क्या करना है, यहाँ पर संख्याओं को यानी कि सभी अक्षरों को गिन लेना है। अब देखिए कि यहाँ पर कितने अक्षर हो सकते हैं इसमें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, दस, ग्यारह, बारह, यानी कि दोस्तों ये बारह अक्षर हो सकते हैं इसमें। तो इसको क्या करना है, हमको खंड में तोड़ लेना है, यानी कि यहाँ पर ग्रुप बना लेंगे। यानी कि या देखिए यहाँ पर चार चार अक्षरों का ग्रुप बना लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम बना लेते हैं, यहाँ पर एक दो तीन चार, अब ये देखिए एक दो तीन चार, यानी कि दोस्तों यहाँ पर हम एक ग्रुप बना लेते हैं। अब देखिए एक दो तीन चार, यानी कि यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमने ग्रुप बना लिया है। यानी कि दोस्तों आपको फिर समझा दूं एक बार मैं, यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले देखिए बी ए बी ए चल रहा है, तो यानी कि बी ए अगर यहाँ पर हम फिर बी भर देते हैं, बी ए बी सी, तो बी ए बी सी का यहाँ पर जो है एक यहाँ पर खंड बन जा रहा है। अब देखिए फिर बी ए यहाँ पर हम भरेंगे और फिर उसके बाद बी सी यहाँ पर सी भर देंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर B A B A B C, यानी कि यहाँ पर एक खंड और हो गया। उसके बाद फिर बी ए बी दिया गया, अब यहाँ पर हम सी भर देते हैं, तो यहाँ पर बी ए बी सी का जो है यहाँ पर सीरीज चल रहा है। अब देखिए हमने क्या क्या कौन से कौन से अक्षरों को यहाँ पर भरा है। अब देखिए यहाँ पर बी हमने पहले भरा, यहाँ पर ए भरा, फिर उसके बाद हमने क्या भरा है दोस्तों, यहाँ पर सी भरा, फिर उसके बाद सी भरा। यानी कि दोस्तों B A C C, B A C C किस ऑप्शन में देखने को मिल रहा है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा है, तो डी आपका राइट सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों आज का अंतिम प्रश्न को सॉल्व करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। यहाँ पर दिया गया है निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए दिए गए विकल्पों में संबंधित शब्द को चुनिए। यहाँ पर दोस्तों हमें ये बताना है कि दीवार घड़ी का संबंध जिस प्रकार दीवार से है उसी प्रकार हमें बताना है कालीन का संबंध किससे होगा। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा शब्द भरा जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर सिंपल तरीके से आप सोचेंगे, दीवार घड़ी का प्रयोग कहाँ होता है दोस्तों, दीवार का घड़ी का प्रयोग हम क्या करते हैं, दीवार दीवार में इसको टांगते हैं, यानी कि दीवार में लगाते हैं दीवार घड़ी को। तो उसी प्रकार कालीन को कहाँ, कालीन का यूज़ हम कहाँ करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर फर्श पर करते हैं। तो यहाँ पर आपका डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।